Don't abuse him का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। कई बार हम किसी के बारे में कुछ गलत बात कहते हैं या कुछ गाली देते हैं और सामने वाले को ये बात सही नहीं लगती या उसे लगता है कि हमें उसको गाली नहीं देनी चाहिए। हालांकि हमें किसी को भी गाली नहीं देनी चाहिए, हमें सभ्य भाषा का ही प्रयोग करना चाहिए किसी से भी बात करते हुए। लेकिन एजुकेशनल पर्पज़ से हम आपको इसका मतलब बता देते हैं। इसका मतलब होता है कि उसे गाली मत दो, यानी कि जब आप किसी को गाली देते हैं, गलत तरीके से उसको बुलाते हैं, तो उसके लिए कहा जाता है कि उसे गाली मत दो, यानी कि Don't abuse him. अब्यूज़ करने का मतलब होता है गाली देना।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।